आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, प्रश्न है मरुद्भिदों में धंसे स्टोमेटा होते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पर कथन दिया गया है कि जो मरुद्भिद होते हैं इनमें धंसे हुए स्टोमेटा होते हैं। यह कथन सत्य है या असत्य है? ठीक है, तो दोस्तों जो मरुद्भिद होते हैं यह जल की कमी वाले स्थानों पर, ठीक है, जल की कमी वाले स्थानों पर उगने वाले, ठीक है, उगने वाले जो पौधे होते हैं, ठीक है, यह क्या कहलाते हैं? मरुद्भिद पौधे कहलाते हैं। और इनमें धंसे हुए स्टोमेटा पाए जाते हैं। ठीक है, धंसे हुए स्टोमेटा पाए जाते हैं। क्यों पाए जाते हैं? तो दोस्तों जल की हानि को रोकने के लिए, ठीक है, जल की हानि को रोकने के लिए, क्योंकि यह जहाँ पर उगते हैं वहाँ पर पहले ही जल की कमी होती है और उस जल की हानि को रोकने के लिए इनमें धंसे हुए स्टोमेटा पाए जाते हैं। अब स्टोमेटा जो होते हैं यह पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाले क्या होते हैं? छिद्र होते हैं। ठीक है, छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिनसे जल जो होता है यह वाष्प के रूप में, ठीक है, क्या होता है, जल वाष्प के रूप में उत्सर्जित होता है। और जल का वाष्प के रूप में उत्सर्जन या निष्कासन क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन। तो अगर रंध्र जो है या स्टोमेटा जो है वह धसे होंगे तो उनसे वाष्पोत्सर्जन कम होगा और वाष्पोत्सर्जन कम होगा तो जल की हानि भी कम होगी। ठीक है, इसलिए इनमें धसे हुए स्टोमेटा पाए जाते हैं। तो यह कथन बिल्कुल सत्य है। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।